आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमारा क्वेश्चन क्या है आज का? ऑर्बिटल angular momentum हमें बताना है 3D और 4D सबसेल का। ओके तो आइए सीधे हम लोग कॉन्सेप्ट से चलते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है हमारा कि जब भी आपको ऑर्बिटल angular momentum की बात आए तो आपको बस ये फॉर्मूला याद रखना है क्या, L into L plus one H by two pi. ठीक है, तो अब बताइए आप डी सबसेल के लिए जो आपका एल वैल्यू होता है वो कितना होता है, आपको पता आना चाहिए टू टू होता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि मान लेते हैं ये न्यूक्लियस है और ये क्या है हमारा एक ऑर्बिट है, फर्स्ट ऑर्बिट, इसमें इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहा है, मूव्स कर रहा है विथ वेलोसिटी we, ठीक है ना। तो यहाँ पे दो होती है, एक क्या होता है हमारा स्पिन angular momentum और एक होता है ऑर्बिटल angular momentum, ठीक है ना। एक स्पिन एंगुलर एक एक्सिस के अबाउट अपने एक्सिस पर स्पिन करती है और ऑर्बिट के अराउंड एक मूव करती है, तो उसके कारण आता है एक मोमेंटम, ठीक है ना। और एक किसके कारण आता है, ऑर्बिट में मूव करने के कारण। और यही जब दोनों को ऐड कर देते हैं तो हमारा क्या जाता है, total angular momentum, total angular momentum. और ये टोटल angular momentum किसके बराबर होता है, बोर रेडियस ने बताया था क्या, एन एच बाई, बोर ने क्या बताया था, N H by two pi के बराबर होता है। ये भी एक कॉन्सेप्ट है। बट यहाँ पे हमें ऑर्बिटल angular momentum पूछा गया है, मीन्स ये वाला, तो सिंपली आप एल पे ये डिपेंड करता है, तो एल की वैल्यू होती है टू, टू रखो, टू प्लस वन और एच बाई टू पाई और इसके रूट, तो ये क्या हो जाते हैं थ्री प्लस टू यानी root six H by two pi. तो ये ऑर्बिटल angular momentum क्या होंगे, थ्री डी के लिए भी यही होंगे और फोर डी के लिए भी यही होंगे। क्यों? क्योंकि ये सबसेल दोनों में क्या है, सेम है, और सबसेल पे ये डिपेंड करता है कौन सा, ये ऑर्बिटल angular momentum जो कि एल है, स्पिन angular momentum बिल्कुल अलग होता है। फिर इन दोनों को जब प्रोडक्ट करोगे तो यहाँ पे अगर हमसे पूछता है कि सिर्फ angular momentum बताए थ्री डी फोर डी का तो अलग होता है, क्योंकि एन की वैल्यू दोनों के लिए देखो क्या है, अलग है, इसके लिए एन थ्री है, इसके लिए एन फोर है। बट हमसे ऑर्बिटल angular momentum पूछा गया तो हमारा फॉर्मूला ये होता है जो कि सिर्फ एल पे डिपेंड करता है। तो थ्री डी और फोर डी दोनों के लिए ऑर्बिटल angular momentum क्या आ जाएगा, root six H by two pi. बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट था, बट कॉन्सेप्चुअल था कि आप कहीं कंफ्यूज ना कर जाएं ये angular momentum शब्द से। दो तरह की होती है, मैंने यहाँ बता दिया आपको, एक स्पिन एक ऑर्बिटल, दोनों को ऐड करते हैं तो हमारा टोटल angular momentum आता है जो N H by two pi के बराबर होता है, ठीक है ना। Simple concept. Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।